Hello everyone, welcome you all at the ms tutorial. Hope you all doing good. तो इस वीडियो में हम VCRS पे numericals देखेंगे, ठीक है। इसमें कुछ थ्योरेटिकल्स क्वेश्चन भी होंगे प्रीवियस ईयर GATE और ESE के, और कुछ कुछ जो है इसमें ESE के कन्वेंशनल क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो इतना क्वेश्चन करने के बाद डेफिनेटली आपका कंसेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा और आप किसी भी एग्जामिनेशन का क्वेश्चन करने के लिए कैपेबल होंगे अगर आपका क्वेश्चन VCRS से हुआ तो, ठीक है। और आपका VCRS पे जो है मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया है और पूरा का पूरा RAC का प्लेलिस्ट है ms tutorial के चैनल पे, यहाँ पे आप जाके देख सकते हो बिफोर सॉल्विंग द numerical, ठीक है। तो जाके आपका जो numerical है थोड़ा अच्छे से सॉल्व हो पाएगा और आपको समझ में भी आएगा और आपको इंटरेस्टिंग भी लगेगा, ओके। बिना कॉन्सेप्ट को समझे numericals करने में मज़ा नहीं आएगा। So please firstly go and watch that. And before start the video, अगर अब तक आपने ms tutorial subscribe नहीं किया है तो make sure you subscribe it and also press the bell icon ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाउ हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ओके। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया गया है system A vapours are superheated by 10 degree Celsius, ठीक है। इसमें जो वेपर्स है, यहाँ पे वेपर जो होता है ये इवेपोरेटर से निकल के इसको 10 डिग्री सेल्सियस से सुपर हीट किया गया है और सिस्टम बी में जो है उसको भी सुपर हीट किया गया है 10 डिग्री सेल्सियस से, बट उसको जो है रीजनरेटिव हीट एक्सचेंजर लगा के सुपर हीट किया गया है, ठीक है। तो डजेंट मैटर आप सुपर हीट कहाँ पे कर रहे हो, आपका सीओपी जो है डेफिनेटली इक्वल ही होगा, तो यहाँ से ऑप्शन जो है आपका ए हो जाएगा, ठीक है। नाउ हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका ये भी इंपॉर्टेंट है और ये VCRS का फंडामेंटल क्वेश्चन है, ठीक है। मतलब VCRS में आपका कौन कौन सा कंपोनेंट्स यूज होता है वो वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा 1 से 2 प्रोसेस होता है वो आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है, वो किसमें होता है, कंप्रेसर में, ठीक है। अब यहाँ पे कंप्रेसर लगा है मतलब यहाँ पे रेफ्रिजरेंट जो होगा वो वेपर में होगा, ओके, ये भी बात ध्यान में रखना है। और अगर यहाँ पे पंप लगा रहा था तो मतलब वो जो है लिक्विड को कंप्रेस करने के लिए, लिक्विड का प्रेशर बढ़ाने के लिए यूज होता है, बट यहाँ पे कंप्रेसर है मतलब यहाँ पे हमारा रेफ्रिजरेंट जो होगा वो वेपर फेज में होगा, ओके। एंड उसके बाद ये कंडेंसर में जाएगा, कंडेंसर में आने के बाद क्या होगा, ये कंडेंस होगा और यहाँ से हीट रिजेक्शन होगा एट कांस्टेंट प्रेशर, ओके। और जैसी कंडेंसर से बाहर निकलेगा मतलब हमारा 2 से 3 प्रोसेस जैसी होगा, 3 पे आते आते वो कंप्लीट लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, बिकॉज कंडेंसेशन का जो, बिकॉज कंडेंसर जो यहाँ पे है इस डिवाइस का काम ही है क्या, कंडेंस करके लिक्विड में कन्वर्ट करना। अब उसके बाद हम यहाँ पे थ्रॉटलिंग यहाँ पे लगाते हैं। अब थ्रॉटलिंग यूज करने का फायदा ये होता है कि हमें एक्स्ट्रा वर्क जो है वो नहीं करना पड़ता है। और थ्रॉटलिंग प्रोसेस में आपको ये पता होगा कि इंथैल्पी एच वन जो, जो है वो इक्वल टू हो जाता है एच टू के, मतलब इनलेट इंथैल्पी और आउटलेट इंथैल्पी बराबर होता है। तो इसलिए यहाँ पे हम थ्रॉटलिंग का यूज करते हैं एक्सपांशन के लिए। एक्सपांशन का सिंपल वर्क होता है यहाँ पे प्रेशर को डिक्रीज करना, ठीक है। प्रेशर डिक्रीज करके फिर से ये इवेपोरेटर के पास आता है और इवेपोरेटर के पास आके ये फिर से क्या करता है, हीट को एब्जॉर्ब करता है। कहाँ से करता है, तो रेफ्रिजरेटेड एरिया से करता है, ओके। तो ये आपका कंप्लीट प्रोसेस होता है। यहाँ से ऑप्शन जो है आपका सी हो जाएगा, कंप्रेसर, कंडेंसर, थ्रॉटलिंग वाल्व और इवेपोरेटर। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें जो है ड्राई कंप्रेशन पे क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। तो होप सो आपको ड्राई कंप्रेशन पता हो। ड्राई कंप्रेशन सिंपल होता है, जैसे आप ये VCRS ले लो, यहाँ पे आपका ये कंडेंसर हो गया और यहाँ पे आपका ये इवेपोरेटर हो गया। अब देखो एक कंप्रेशन ये है कि इवेपोरेटर आपका अंदर में ही यहीं तक आपका इवेपोरेट कर रहा है और उसके बाद यहीं से आपने कंप्रेसर लगा के कंप्रेस कर लिया। दूसरा केस होता है कि यहाँ तक इवेपोरेटर जो है लास्टली यहाँ तक लेके आया और फिर जाके ये कंप्रेस हुआ। तो ये जो यहाँ पे कंप्रेशन होगा ए में, ये आपका वेट कंप्रेशन हो गया, ठीक है। और यहाँ पे जो कंप्रेशन होगा ये आपका ड्राई कंप्रेशन हो गया। अब देखो ये वेट कंप्रेशन है, मतलब ये है कि यहाँ पे आपका वेपर है और प्लस में लिक्विड भी है। अब ये लिक्विड होगा, लिक्विड क्या करेगा, यहाँ पे जो कंप्रेसर है, मान लो यहाँ पे आपका रेसिप्रोकेटिंग कोई कंप्रेसर लगा हुआ है और इसके चारों ओर क्या होगा, लुब्रिकेटिंग ऑयल होगा। तो अगर ये लिक्विड होगा तो ये क्या करेगा, इस लुब्रिकेटिंग ऑयल को यहाँ से साथ ही साथ वॉश आउट कर देगा, ठीक है। तो इससे क्या हो सकता है, टीयर और वियर हो सकता है और आपका वॉल्व जो है वो डैमेज हो सकता है, ओके। तो क्वेश्चन यहाँ पे है हमारा, dry compression in reciprocating compressor is preferred because. Dry compression हम इसलिए यूज करते हैं कि अगर हम वेट करेंगे तो हमारा लुब्रिकेटिंग ऑयल को वो वॉश आउट कर देगा और हमारा वॉल्व डैमेज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ से आपका ए वन हो जाएगा और नेक्स्ट आपका ये फोर हो जाएगा। तो one and four option will be correct, okay. Hope आपको क्लियर हुआ होगा। अब फिर अपन यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें बोला गया है in a vapour compression refrigeration cycle for making ice, ice हमें बनाना है condensing temperature for the higher COP, ठीक है। सीओपी हाई रखना है तो हमें कंडेंसिंग टेम्परेचर जो है, यहाँ पे जो कंडेंसर का टेम्परेचर होता है डेफिनेटली आपका क्रिटिकल टेम्परेचर से तो लो ही रखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। सिंपल है, अगर आपका क्रिटिकल टेम्परेचर ज़्यादा होगा, मान लो यहाँ पे होगा तो देखो यहाँ पे वर्क भी आपको ज़्यादा करना पड़ेगा, वर्क ज़्यादा होगा तो डेफिनेटली आपका सीओपी क्या होगा, वो कम होगा, ओके। तो ऑप्शन नंबर आपका सी होगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये थोड़ा थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और थोड़ा अच्छा भी क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें देखते हैं क्या पूछा गया है। Experiment measure on a refrigeration system indicate that rate of the heat extraction by the evaporator and rate of heat rejection in the condenser and rate of heat rejection by the compressor body to environment are 20, 90 एंड 5, ये तीन चीज हमें दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे फिगर बना लेते हैं, ये हमने बना लिया VCRS, ये हमारा इवेपोरेटर हो गया, उसके बाद ये हमारा कंप्रेसर हो गया, ठीक है, और यह यहाँ पे कंडेंसर और ये हमारा थ्रोटलिंग प्रोसेस, ठीक है। अब यहाँ पे जो हीट बोला गया है, हीट रिजेक्ट किया गया, heat extraction by the evaporator, ये हमारा 70 किलोवाट है, मतलब यहाँ पे 70 किलोवाट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है heat rejection in the condenser, condenser यहाँ से जो है हमारा 90 किलोवाट रिजेक्ट कर रहा है। और उसके बाद इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट में इस कंप्रेसर से वर्क करने टाइम 5 किलोवाट रिजेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो पावर इनपुट इन रिक्वायर्ड, तो हमें निकालना क्या है, पावर इनपुट। अब देखो हमें रेफ्रिजरेशन इफेक्ट पता है, ठीक है, और यहाँ से हमें कितना रिजेक्ट कर रहा है हीट वो भी पता है, ओके। तो यहाँ से आप ये निकाल सकते हो कि ये कंप्रेसर जो है ये कितना वर्क किया, सिंपल है। यहाँ पे 90 कब होगा, जैसे मान लो ये रेफ्रिजरेटर बना लो, यहाँ पे ये रिजेक्ट करेगा कंडेंसर टी एच पे, और ये आपका टी लोअर पे यहाँ से इवेपोरेटर से हीट लेगा, ये 70 है और ये 90 है, और यहाँ से जो है वर्क कितना निकल जाएगा इससे आपका 20, तभी तो ये 90 होगा, ठीक है। मतलब कंप्रेसर आपका वर्क जो है 20 कर रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे 5 जो है कंप्रेसर के वॉल से बाहर हो रहा है, ठीक है। तो ओवरऑल जो आपका हो जाएगा आंसर 20 प्लस 5, तो इतना पावर वर्क इनपुट में देना पड़ेगा किसको, कंप्रेसर को। तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से आपका सी, ठीक है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, consider the following statement in this VC machine, if a condensing temperature of the refrigerant is closer to the critical temperature, ठीक है। ये कंडेंसिंग टेम्परेचर किसी भी मशीन का, जैसे ये आप दे लो, अगर ये क्लोजर टू रेफ्रिजरेंट हुआ, यहाँ मतलब क्रिटिकल टेम्परेचर यहाँ पे होता है, इसके बाद डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो जाता है, वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। अगर ये कंडेंसिंग टेम्परेचर, ये वाला टेम्परेचर जो है इसके अप्रोच, इसको अप्रोच किया तो क्या होगा, हमारा स्पेसिफिक वॉल्यूम इंक्रीज होगा। जब वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो वॉल्यूम फ्लो रेट जो है वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका डिक्रीज होगा, ओके। और साथ ही साथ देखो जब हायर ऊपर जितना जाते जाएगा कंप्रेसर वर्क, यहाँ से जो कंप्रेसर का वर्क है वो भी इंक्रीज करते जाएगा, वर्क इंक्रीज करेगा तो सीओपी आपका डिक्रीज होगा, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ से आपका हो जाएगा हाई एक्सेसिव पावर कंजम्पशन, ये सही है, हाई कंप्रेशन ये भी सही है, लार्ज वॉल्यूम फ्लो रेट ये नहीं होगा, वॉल्यूम फ्लो रेट जो है हमारा वो डिक्रीज हो जाएगा, तो यहाँ से ऑप्शन ये वाला गलत हो जाएगा, आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर 1 एंड 2, ऑप्शन नंबर बी। ना अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें हमें बोला गया है एक वीसी प्लांट है, if a some certain temperature differences are to be the maintained in evaporator and condenser in order to obtain necessary heat transfer, then evaporator saturation temperature must be, ठीक है। तो अगर हम हीट ट्रांसफर करवाना चाहते हैं किसमें, कंडेंसर में और हमारा इवेपोरेटर में, तो ये हमारा कंडेंसर होता है, ये इवेपोरेटर। यहाँ पे अगर हम हीट ट्रांसफर करवाना चाहते हैं, मान लो ये हमारा रेफ्रिजरेटेड एरिया है, ठीक है, यहाँ से हीट इसमें करवाना चाहेंगे तभी तो हमारा यहाँ पे हीट एब्जॉर्ब करेगा इवेपोरेटर, तो उसके लिए हमारा ये वाला जो टेम्परेचर है इवेपोरेटर टेम्परेचर, ये डेफिनेटली क्या होना चाहिए, हमारा लो होना चाहिए, ठीक है।
लो होना चाहिए। तो यहाँ से आपका देख लो लोअर वाला ये ऑप्शन है और यहाँ पे ये ऑप्शन है। और कंडेंसर टेम्परेचर जो है, चूंकि इसको रिजेक्ट करना होता है तो आपका कंडेंसर टेम्परेचर हाई होना चाहिए, तभी ये इन्वायरमेंट में रिजेक्ट कर पाएगा। तो उस हिसाब से ऑप्शन देखते हैं, lower than the desired cold region temperature and condenser saturation temperature must be lower, दोनों लोअर दे दिया यहाँ पे, तो ऑप्शन ये वाला गलत और ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है। Lower than desired cold region temperature and condenser saturation temperature must be higher, okay, so this will be the correct answer. फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये न्यूमेरिकल है यहाँ पे। For a heat pump working on a VC cycle, enthalpy value of the working fluid at the heat of the addition process. अब जैसे ही वीसी साइकिल आया और न्यूमेरिकल आया तो सबसे पहले आप जो है डायग्राम बनाओ, ये मैंने डायग्राम बना लिया, ये सिंपल सा VCRS, ओके। अब यहाँ पे देखो जैसे जैसे बोल रहा है at the end, at the end of heat addition process, सबसे पहला ये वाला हीट एडिशन कहाँ पे होता है हमारा, यहाँ पे होता है हीट एडिशन इवेपोरेटर में, यहाँ पे जो है दिया हुआ 195, ओके। उसके बाद यहाँ पे बोला है at the end of the compression process, मतलब ये वाला हो जाएगा हमारा, ये 1 ये 2, तो यहाँ पे हमारा दिया हुआ है 210, ये 210 किलो जूल हो गया पर केजी। और फिर उसके बाद बोला गया at the end of the heat rejection process, ये हीट रिजेक्शन प्रोसेस है और यहाँ पे हमें 90 दिया हुआ है, ये 90 होगा तो ये इंथैल्पी प्रोसेस होता है तो ये भी 90 आपका, ओके। और मास फ्लो रेट हमें यहाँ पे दिया हुआ है 0.5। फिर यहाँ पे हमें पूछा गया है heating capacity of the heat pump. सबसे पहले यहाँ पे देखो तो हीट पंप बोला गया, मतलब हमारा डिजायर्ड इफेक्ट ये वाला नहीं होगा, ये वाला होगा, ऊपर वाला हीट पंप, यहाँ पे डिजायर्ड इफेक्ट अपर टेम्परेचर, ये टी एच और ये टी लोअर, तो ये वाला होगा। तो यहाँ पे पहले रेफ्रिजरेशन इफेक्ट निकालो इंथैल्पी डिफरेंस करके, तो 210 माइनस 90, यहाँ से आपका आ जाएगा 120। ये आपका आ गया क्या, यहाँ पे हीट पंप कितना यहाँ से हीट को रिलीज कर रहा है, ठीक है। अब मास फ्लो रेट हमें दिया हुआ है और किलो वाट में हमें आंसर पूछ रहा है, तो सिंपल 120 इंटू जीरो पॉइंट फाइव कर दो, तो ये आपका रेफ्रिजरेशन सॉरी हीट पंप का कैपेसिटी आ गया, ठीक है, एच सी आ गया, ठीक है, हीट पंप कैपेसिटी आ गया यानी 60 किलो वाट। तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा डी, ओके। ना अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें हमें बोला गया है compressor of an ammonia refrigerant machine have volumetric efficiency, इसका जो है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी दिया हुआ है 85%, ये हमने लिख लिया। स्वेप्ट वॉल्यूम यहाँ पे दिया हुआ है हमारा 0.28, और उसके बाद जो है ammonia having a dry specific volume, ठीक है, यहाँ पे हमें ड्राई स्पेसिफिक वॉल्यूम दिया गया है साफ साफ, मतलब हमें बीजी दिया हुआ है 0.25, ओके, और हमारा ड्राइनेस फ्रैक्शन दिया हुआ है 0.7, The mass flow rate of ammonia, ammonia का जो है हमें मास फ्लो रेट निकालना है। सबसे पहले जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है आपका mass flow rate into V entry, ठीक है, जितना पे कंप्रेसर में इंटर कर रहा है ये आपका हो गया कंप्रेसर यहाँ पे जो लगा रहता है, यहाँ पे जो एंट्री के टाइम जो वॉल्यूम होगा, स्पेसिफिक वॉल्यूम होगा, वो भी एंट्री यहाँ पे होता है। और नीचे में आपका होता है pi by four D square L into N upon sixty into K. N आपका होता है आरपीएम, जो कि कंप्रेसर के अंदर का जो भी वेंस होता है वो हो गया आपका, उसका रोटेशन, और यहाँ पे के हो गया नंबर ऑफ सिलेंडर, ठीक है। और ये वाला जो टर्म आपका होता है ये वी एस होता है, ये वी एस हमें दिया हुआ है, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी दिया हुआ है, तो यहाँ पे 0.85 रखो और मास फ्लो रेट हमें निकालना है भी एंट्री, ठीक है। ये हमें पहले पता करना पड़ेगा कि ये कितना है, हमें ड्राई एयर का यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, तो वो कैसे निकलेगा, V इक्वल टू आपका V F plus X V G minus V F, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फ्लूइड क्या है, वो तो जीरो हो जाएगा, ओके, फ्लूइड कंप्लीटली जीरो हो जाएगा, इसका जो आपका वॉल्यूम है वो जीरो होगा, सिर्फ और सिर्फ हमारा वी जी है और सिर्फ और सिर्फ, सॉरी सिर्फ और सिर्फ हमारा वी, वी जी है यहाँ पे, ठीक है, वी एफ हमारा वो जीरो है, तो यहाँ से डायरेक्टली 0.7 इंटू वी जी हमारा कितना हो जाएगा आपका 0.25, ये हमारा वॉल्यूम आ जाएगा एंट्री पर का, ठीक है, जितना कंप्रेसर के टाइम पे इंटर करेगा। तो उसके बाद डायरेक्ट इसको पुट कर दो 0.7 इंटू 0.25 और यहाँ पे हो जाएगा आपका ये वी एस आपका 0.28 क्वेश्चन में दिया हुआ है, और ये सब कुछ हमें दिया हुआ नहीं है इसके बारे में, ठीक है। तो सिंपल हमें इसको पुट नहीं करना, सिंपल एक रख दो। यहाँ से आपका मास फ्लो रेट आप करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 1.36 किलो जूल पर मिनट में, ठीक है। और मिनट में करने के लिए ये आपका आप सेकंड में आएगा, उसको 60 से डिवाइड करोगे तो तब आपका आंसर आएगा 1.36। होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है और यहाँ पे वॉल्यूम निकालने में ना थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान देना आप सब, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपन करते हैं। इसमें जो है सिंपल हमें डायग्राम देखना है बीसी साइकिल का कि कौन सा ये किसके बीच में प्लॉट है, ओके। सबसे पहले तो ये कंफर्म है कि ये बीसी साइकिल का प्लॉट है, यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन में, क्योंकि और बीसी साइकिल में होता क्या है, एक तो आपका आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन होता है 1 से 2, ठीक है, ये कंप्रेशन होगा आइसेंट्रोपिक। अब देखो ये कांस्टेंट टर्म है और यहाँ पे ये भी कांस्टेंट टर्म है, और 2 से 3 के केस में क्या होता है, कंडेंसर लगा रहता है और कांस्टेंट प्रेशर होता है। अब देखो अगर इसको आप कांस्टेंट प्रेशर लोगे तो यहाँ पे तो प्रेशर कांस्टेंट है, बट यहाँ पे क्या कांस्टेंट प्रेशर दिख रहा है क्या, तो मतलब ये वाला जो भी है प्रेशर तो ये नहीं है, ठीक है, तो प्रेशर ये नहीं होगा। नीचे वाला देखो ये जो होता है थ्रॉटलिंग प्रोसेस होता है, जिसमें हमारा enthalpy H one equal to H two, मतलब एंट्री और एग्जिट का इंथैल्पी इक्वल होता है, मतलब यहाँ पे एच वाला टर्म ये वाला जो है एच है आपका, इतना पता चल गया। या तो आपका ऑप्शन ये होगा ये होगा, और हमने पहले देख लिया कि प्रेशर तो नहीं है यहाँ पे, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा टेम्परेचर, ठीक है। तो मतलब ये टी एच डायग्राम है किसका, वीसी साइकिल का, ओके।
वो भी आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका एसर्शन और रीजन का ईएससी का क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। यहाँ पे देखते हैं कि in vapour compression refrigeration system condenser pressure should be kept as low as possible. देखो ये स्टेटमेंट थोड़ा यहाँ पे गलत हो गया, यहाँ पे कंडेंसर की जगह पे इवेपोरेटर होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे लो बोला जा रहा है तो इवेपोरेटर के लिए ये स्टेटमेंट होना चाहिए, ये कंडेंसर के लिए नहीं। तो ये अब क्वेश्चन आपका थोड़ा गलत है तो इसको रहने देते हैं। ये क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, in VC system throttle valve is used and not expansion cylinder, ठीक है। थ्रोटल वाल्व का हम यूज करते हैं, एक्सपांशन सिलेंडर का यूज नहीं करते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। फिर यहाँ पे रीजन हमें दिया गया है throttling is a constant enthalpy, ये भी बिल्कुल सही है, बट यस ये ऐसा कुछ नहीं है कि ये इन दोनों को वेरीफाई कर रहा है। हम इसका यूज इसलिए करते हैं बिकॉज थ्रोटलिंग में हमारा वर्क जो है वो जीरो होता है, हमें कोई वर्क नहीं करना पड़ता है, ओके। तो यहाँ से आपका ऑप्शन जो है ये बी हो जाएगा, both A and R are individually true but R is not correct explanation of A, okay. फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, A subcooling of a refrigerant liquid increases the coefficient of the performance of the refrigeration cycle, ठीक है। तो डेफिनेटली सब कूलिंग में हमारा जो है सीओपी इंक्रीज होता है और हमारा जो वर्क है वो कांस्टेंट रहता है। कैसे होता है देखो, ये हमारा वीसी साइकिल हो गया सिंपल वाला, हमें सब कूलिंग करना है मतलब इसको यहाँ पे लेकर आना है, तो ये कुछ इस तरह से होगा। अब देखो इतना पार्ट हमारा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो है वो इंक्रीज कर गया और हमारा वर्क देखो सेम क्या है, कांस्टेंट है, तो डेफिनेटली है आर ई अपॉन वर्क क्या होता है हमारा सीओपी होता है, तो ये ओवरऑल क्या होगा इंक्रीज करेगा, बट हमारा वर्क यहाँ पे कांस्टेंट है। तो ऑप्शन यहाँ पे देख लो क्या बोला गया है, coefficient of the performance increase, ये सही है, और रीजन क्या दिया है सब कूलिंग रिड्यूस द वर्क, ये गलत है। तो यहाँ से ऑप्शन आपका सही हो जाएगा कि सिर्फ ए ट्रू है और आर फॉल्स है, ओके। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें जो है हमें बोला जा रहा है कि सब cooling heat exchanger is used. अब देखो सब कूलिंग हीट एक्सचेंजर का बात जैसे ही आया तो मतलब आपका फिगर जो बनेगा वीसी साइकिल का वो इस टाइप का बनेगा, आपका सिंपल वाला नहीं बनेगा। इसमें हीट एक्सचेंजर लगा दो, तो ये हमने सब कूलिंग हीट एक्सचेंजर लगाया और नीचे मैंने सुपर हीटिंग वाला लगाया है और ये आपका हो गया। तो ये one two three four five six, okay. So this will be the VC cycle with sub cooling and super heating heat exchanger. अब यहाँ पे देखते हैं क्या बोल रहा है, the enthalpy at the condenser outlet, ये हमारा कंडेंसर है, इसके आउटलेट की बात कर रहा है, तो हमारा आउटलेट वाला ये हो जाएगा, यहाँ का बोला जा रहा है 78, ठीक है, एंड इवेपोरेटर आउटलेट, इवेपोरेटर हमारा ये है, इसका आउटलेट यहाँ पे मतलब एच सिक्स इक्वल टू हमें ये बोला जा रहा है वन एट्टी टू है, okay. Enthalpy at outlet of the isentropic compression, यहाँ पे हमारा 230 है, मतलब एच टू हमारा जो है वो 230 हो गया। And enthalpy of subcooled liquid, subcooled liquid मतलब इसका, ठीक है, ये हमें 68 दिया हुआ है। अब ये 68 होगा तो आपका एच फाइव भी 68 हो जाएगा, ठीक है। अब देखो जितना का डिफरेंस यहाँ पे 10 है उतना का डिफरेंस यहाँ पे भी होगा। ये हमने पढ़ा होगा, ये आपने पढ़ा होगा किसमें, सुपर हीटिंग और सब कूलिंग जब हीट एक्सचेंजर की मदद से हम करते हैं तो जो इंथैल्पी डिफरेंस यहाँ पे होता है, मतलब H one minus H six enthalpy difference जो होता है वही हमारा H three minus H four भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 10 है तो यहाँ पे भी 10 होगा, तो 182 प्लस 10 192। अब हमें पूछा जा रहा है सीओपी ऑफ दिस साइकिल, तो सीओपी सिंपल कौन सा हो जाएगा, देखो हीट एक्सचेंजर जो लगा इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं है, इसका सिर्फ और सिर्फ हमने इफिशियंसी इस साइकिल का बढ़ाने के लिए यूज किया, ठीक है। बट जब हम सीओपी निकालेंगे तो वहां पे इसको इंक्लूड नहीं करेंगे, तो यहाँ पे सीओपी आपका हो जाएगा, पहले जैसे वर्क यहाँ पे क्या होता है H two minus H one, तो वैसा ही अभी भी होगा, वर्क हमारा H two minus H one ही होगा और हमारा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट यही वाला होगा H six minus H five, ठीक है। इवेपोरेटर जितना एब्जॉर्ब कर रहा है दैट्स इट। ये कंडेंसर यहाँ पे, सॉरी ये सुपर हीटिंग हीट एक्सचेंजर यहाँ पे क्या कर रहा है, सब कूलिंग वाला क्या कर रहा है, उससे मतलब नहीं रखना है हमें। तो एच सिक्स हमारा कितना है यहाँ पे one eighty two, H five हमारा है 68 और यहाँ पे एच टू हमारा दिया हुआ है कितना 230 और ये एच वन हमारा दिया हुआ है 192, ओके। तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा ये 114 हो जाएगा और ये 38 हो जाएगा, तो यहाँ से आपका आंसर 3 आ जाएगा इसका सीओपी, ओके। तो होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें सिंपल सा ये क्वेश्चन, इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। कैस्केड रेफ्रिजरेशन है, ठीक है। सबसे पहले तो कैस्केड रेफ्रिजरेशन जो यूज होता है वो बहुत ही ज़्यादा लो टेम्परेचर जहाँ पे हमें मेंटेन करना होता है, जैसे minus sixty, minus fifty, minus eighty, इतना जहाँ मेंटेन करना होता है वहाँ पे यूज करते हैं। और ये दो रेफ्रिजरेंट इसमें यूज किया जाता है, एक प्राइमरी होता है एक सेकेंडरी होता है, ठीक है। प्राइमरी जो है डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट होता है कहाँ से, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट वाले से। फिर प्राइमरी का कंडेंसर जो है सेकेंडरी के इवेपोरेटर में हीट रिजेक्ट करता है, तो इस तरह से ये कैस्केड वाला रेफ्रिजरेशन सिस्टम कंप्लीट होता है, ओके। और इसका जो सीओपी होता है दो अगर है तो यहाँ पे आपका सीओपी का फॉर्मूला हो जाता है, ये मैं लिख देता हूँ। सीओपी का फॉर्मूला हमारा होता है COP of one into COP of two upon one plus P one plus P two, मतलब COP of one plus COP of two. ये वाला सिंपल पुट करो, यहाँ पे एक का दिया हुआ है 2.3, यहाँ पे दिया हुआ है 1.6, यहाँ पे नीचे में 2.3 प्लस 1.6, तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा ओवरऑल नीचे वाला ये 4.9 और ऊपर वाला आपका हो जाएगा 3.68, यहाँ से आ गया आपका 0.75। तो ये आपका हो जाएगा क्या सीओपी का। जब भी सीओपी ऑफ कैस्केड refrigeration आएगा वो आपका इंडिविजुअल जो रेफ्रिजरेटर है उससे लो ही आएगा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। Refrigerant vapour enter into the compressor of a standard vapour compressor cycle minus ten यानी इवेपोरेटर टेम्परेचर, और आपका यहाँ पे दिया हुआ होगा लीव द कंप्रेशन, मतलब यहाँ पे ये आपका हायर सुपर हीटेड रीजन का दिया हुआ है, और लीव द कंडेंसर, और कंडेंसर टेम्परेचर आपका दिया हुआ है 30 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब क्या हुआ, ये वीसी साइकिल हो गया आपका, ये थ्रॉटलिंग हो गया। यहाँ पे बोला कंडेंसर टेम्परेचर जो आपका माइनस टेन है, लीव द कंप्रेशन, कंप्रेशन को यहाँ पे लीव कर रहा है तो ये आपका 50 दिया हुआ, ओके। और लीव द कंडेंसर, कंडेंसर को यहाँ लीव करेगा तो इसका टेम्परेचर आपका 30 दिया हुआ है। और यहाँ पे हमें दिया गया है enthalpy H equal to four zero two, ये कहाँ का इंथैल्पी, तो आपका ये वाला 402 है, ओके। उसके बाद लीव द कंप्रेसर और वहाँ का इंथैल्पी 432, यहाँ का 432, and it leave the condenser, condenser को जो लीव करता है 237, ये यहाँ का, तो ये भी 237। तो सीओपी ऑफ द साइकिल ये सिंपल अब हो जाएगा, अब यहाँ से निकाल सकते हो। सीओपी आपका हो जाएगा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, यानी ये वाला टर्म 402 माइनस 237 अपॉन ये 432 माइनस 402, ठीक है। तो यहाँ से आप जब फाइनली कैलकुलेट करोगे तो आपका ये आ जाएगा 165 upon 30 equal to 5.5, okay. So 5.5 will be your answer. तो अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। ये भी आपका एक अच्छा Numerical question है। देखो यहाँ पे क्या बोला गया, in a 5 kilowatt loading capacity, मतलब सबसे पहले आपको इसमें आरसी आपको दे दिया 5 kilowatt, okay. Operating on a VCRS cycle, VCRS पे ये वर्क कर रहा है तो VCRS हम बना लेंगे, ये VCRS हमने बना लिया। The refrigerant enter the evaporator with enthalpy 75, ठीक है। इंथैल्पी यहाँ पे 75 यहाँ पे इंटर करता है और ये पॉइंट हमारा 4 होता है, ठीक है, और ये हमारा 1 हो जाएगा, ये 75 है, okay. Leave the an enthalpy 183, यानी यहाँ का जो आपका इंथैल्पी हो जाएगा 183, इतना इंथैल्पी से ये लीव करता है। The enthalpy at discharge of the compressor is 210, compressor पे जो यहाँ पे डिस्चार्ज कर रहा है यहाँ पे ये आपका 210 है इंथैल्पी, ओके। तो ये आपका कंडेंसर हो गया और ये आपका थ्रॉटलिंग हो गया। देखते हैं हमें क्या पूछा गया है। हमें पूछा गया है सीओपी, तो सीओपी सबसे पहले निकालो। सीओपी refrigeration इफेक्ट यानी 183 माइनस 75 अपॉन 210 माइनस 183, ठीक है। तो यहाँ से आप कैलकुलेट करोगे तो आपका सीओपी जो आ जाएगा वो 4 आ जाएगा, ठीक है। अब दूसरा हमें क्या निकालना है यहाँ पे, पावर कंजम्पशन। तो COP equal to desired effect upon work होता है, यानी पावर डिजायर्ड इफेक्ट आपका 5 किलो वाट दिया हुआ है, वर्क निकालना है और ये 4, यहाँ से आपका वर्क आ जाएगा 1.25।
ओके, अब फिर हमें क्या निकालना है, rate of heat transfer across the condenser, मतलब यहाँ से कितना रिजेक्ट हो रहा है हीट, यहाँ से आपने रेफ्रिजरेशन इफेक्ट में एब्जॉर्ब कितना किया तो 5 किलो वाट किया, वर्क कितना लगा तो 1.25 लगा, तो आप कितना यहाँ पे रिजेक्ट करोगे तो 5 प्लस 1.25 सिंपल, तो 6.25 आपका हो जाएगा रिजेक्शन, 6.25, ठीक है, आंसर। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें हमें बोला गया a refrigerant based on the ideal VCRS cycle, जिसका लिमिट टेम्परेचर जो है वो माइनस ट्वेंटी और फोर्टी है। ये हो गया VCRS, ये हमने कर दिया लिमिट टेम्परेचर, ये माइनस ट्वेंटी और ये फोर्टी। उसके बाद बोल रहा है refrigerant enter the condenser as saturated vapour, condenser में जो है वो सैचुरेटेड वेपर की तरह इंटर करता है। अब ध्यान देना यहाँ पे ये वाला हो गया कंडेंसर, मतलब सिर्फ और सिर्फ आपका यहीं तक होगा, ये सुपर हीटेड रीजन में नहीं जाएगा। इस बार बोल रहा है यहीं पे इंटर कर रहा है। And leave condenser as saturated liquid, मतलब 2 पॉइंट आपका ये हो जाएगा, 3 पॉइंट आपका ये हो जाएगा, ठीक है। The enthalpy and entropy of the value यहाँ पे इस टेबल में दिया हुआ है, अब आपको निकालना है। यहाँ पे लीव करेगा तो ये वाला आइसन, तो ये वाला आपका क्या होता है, आइसेंथैल्पिक होता है, सॉरी आइसेंट्रोपिक होता है, तो ये सीधा इसको खींच दो और यहाँ से ये आइसेंट्रोपिक हो जाएगा। तो इस बार जो आपका साइकिल बनेगा शेप इस टाइप का बनेगा, ये ध्यान रखना। ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक है, condenser enters as saturated vapour, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन का पॉइंट है, इसको आपको ध्यान में देना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ पे फाइनली आपको सब कुछ दिया हुआ है, निकाल लो। VCRS साइकिल में बस एक ही रूल फॉलो करो, हमेशा इंथैल्पी निकालो, सारे पॉइंट का आपका क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है, दैट्स इट। तो यहाँ पे देखो इंथैल्पी निकालना, यहाँ पे भी वही काम करेंगे। एच थ्री का इंथैल्पी क्या हो जाएगा, ये एच थ्री का इंथैल्पी हमारा 40 वाले का एच एफ, ठीक है, ये 40 वाला है और इसका एच एफ यानी 80, तो ये 80 हो गया हमारा। फिर हमारा एच टू इक्वल टू क्या आ जाएगा, वो आपका हो जाएगा 40 वाले का एच जी, ये 40 वाला है और इसका एच जी 200, ये 200 आ गया। अब जो एच थ्री होगा वही आपका एच फोर भी होगा, तो ये एच फोर हमने दे दिया। अब हमें निकालना क्या है, बस एच वन, ये निकाल लिए तो सब कुछ निकाल लेंगे। अब देखो एच वन कैसे आएगा आपका, ये डायरेक्ट आप कहाँ से निकाल सकते हो, इसका पहले आपको ड्राइनेस फ्रैक्शन निकालना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे इंथैल्पी वाला फॉर्मूला यूज करके निकाल पाओगे। और ड्राइनेस फ्रैक्शन कहाँ से आपका आएगा, इसका इंट्रोपी आपको पता नहीं है बट इसका पता है, दोनों आइसेंट्रोपिक है, तो इसका इंट्रोपी पहले देखो क्या होगा। 40 वाले का इंट्रोपी एस जी वाला या क्या है आपका 0.67, 0.67 आपने रख दिया। अब इसका इंट्रोपी का फॉर्मूला इसके बेसिस पे रखो, तो आपका एस एफ ये वाला, ठीक है, 20 का एस एफ, ये 20 है आपका, और इसका एस एफ ये वाला 0.07 प्लस ड्राइनेस फ्रैक्शन इनटू S G minus S F ठीक है? कौन सा किसका होगा? इसका S G minus S F ठीक है? तो यहाँ पे seven three zero point seven three six six minus zero point zero seven okay? यहाँ से आप कैलकुलेट करोगे तो ये आपका हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ये एक्स हो जाएगा और यहाँ पे ये हो जाएगा zero point six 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 six, ठीक है? यहाँ से आप आंसर निकालोगे तो आपका यहाँ से आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन, ये आपका ड्राइनेस फ्रैक्शन अब आपने यहाँ का पता कर लिया, तो अब यहाँ पे एच वन निकाल लो। एच वन सिंपल हो जाएगा आपका एच एफ, ठीक है? और ये एच एफ कौन सा होगा? माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस वाला, ठीक है? प्लस में यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट नाइन ड्राइनेस फ्रैक्शन और H G minus H F, ठीक है? तो यहाँ से एच एफ देखो, ये वाला एच एफ ट्वेंटी डिग्री का एच एफ हमारा हो गया ये ट्वेंटी, ये twenty plus zero point nine H G minus twenty degree वाला, ये वन एट्टी है और ये हमारा ट्वेंटी हो जाएगा एच एफ, तो twenty plus zero point nine into यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका वन सिक्सटी, तो यहाँ से आपका ओवरऑल जो आंसर आएगा वो क्या हो जाएगा आपका वन सिक्सटी फोर, ठीक है। तो ये हमारा एच वन आ गया आपका वन सिक्सटी फोर। अब जो है सिंपल आप सीओपी निकाल दो, जो भी पूछ रहा है सीओपी क्या हो जाएगा 164 refrigeration इफेक्ट के लिए, और ये एच फोर आपका यहाँ पे दिया हुआ है कितना 80, ये हमारा refrigeration इफेक्ट आ गया। और ये वर्क इनपुट ये वाला H two minus H one, H two आपका टू हंड्रेड है और एच वन आपने one sixty four, two hundred minus one sixty four, तो यहाँ से आपका आंसर क्या आ जाएगा टू पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। ये आ गया हमारा। अब दूसरा है हमारा क्या, मास फ्लो रेट निकालना। अब ये सिंपल सा है, आर सी इक्वल टू क्या होता है आपका mass flow rate into refrigeration effect, ठीक है। तो यहाँ से मास फ्लो रेट आपको निकालना है और आर सी आपको पहले ही क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है, कितना दिया हुआ था, और सॉरी सॉरी नहीं, मास फ्लो रेट नहीं निकालना है, मास फ्लो रेट हमें दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है। हमें निकालना है क्या, ये वाला refrigeration इफेक्ट निकालना है और किलोवाट में निकालना है। तो refrigeration इफेक्ट मतलब इसको refrigeration कैपेसिटी भी बोल सकते हो, zero point zero two five into ये ऊपर वाला refrigeration इफेक्ट, यानी आपका ये हो जाएगा 84। तो यहाँ से आपका आंसर जो आएगा वो आपका आ जाएगा 2.1 किलोवाट, ठीक है। तो ये आपका आ गया क्या, refrigeration कैपेसिटी इन किलोवाट, या तो फिर इसी को refrigeration इफेक्ट बोल सकते हो इन किलोवाट, ठीक है। तो ये आपका 18 तक क्वेश्चन है। इसके बाद भी कुछ कुछ क्वेश्चन है ऑलमोस्ट जो है उसमें आपका ईएसी का इंजीनियरिंग सर्विसेज का कन्वेंशनल क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, उसको मैं डिस्कस करूंगा नेक्स्ट वाले वीडियो में। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, ठीक है। तो तब तक के लिए आप खुद से प्रैक्टिस कीजिए और जितने भी GATE और ईएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो आप खुद से लगाइए, ओके। और अगर कोई भी डाउट है इसके रिगार्डिंग तो आप comment में मेंशन करें, I will try to solve out. Thank you so much and good luck.